Hello friends, welcome to my Study Fit channel. दोस्तों, आज मैं रक्त का थक्का कैसे बनता है कटने के बाद, यानी blood clotting कैसे होता है, Cascading process को पूरी तरह से एक एक एग्जाम्पल दे के बताऊंगी। दोस्तों, आज के बाद इस वीडियो को देखने के बाद रक्त का थक्का कैसे बनता है यह कभी आप भूल ही नहीं सकते। बस वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखते रहिए। एंड दोस्तों, ब्लड क्या है, आरबीसी, डब्ल्यूबीसी, प्लेटलेट्स, प्लाज्मा, रक्त कणिका, इन सभी के बारे में डिटेल में बता चुकी हूँ। एंड दोस्तों, blood_group क्या है, आरएच फैक्टर क्या है, लिम्फेटिक सिस्टम क्या है, इन सब के बारे में भी बता चुकी हूँ। आप उस वीडियो को चैनल के anatomy and physiology के प्लेलिस्ट में जाकर के देख सकते हैं। तो दोस्तों चलिए चलते हैं आज के टॉपिक की तरफ। दोस्तों, रक्त का थक्का बनना, जिसे blood clotting कहते हैं, जो Cascading process भी इसको बोला जाता है। जैसे कि रक्त का थक्का चार मिनट में जम जाता है, यानी कि रक्त का थक्का बनने में चार मिनट का समय लगता है और ब्लड जमने की क्रिया को कैस्केडिंग बोला जाता है। जैसे कि दोस्तों, रक्त का थक्का चार स्टेप में पूरा होता है। ठीक है, रक्त का थक्का बनने की प्रक्रिया चार स्टेप में चार प्रोसेस होता है। जैसे कि फर्स्ट प्रोसेस ये होता है कि जो थ्रोम्बोसाइट होता है, प्लेटलेट्स होता है, जब तो वो वायु के संपर्क में आकर के थ्रोम्बोप्लास्टिन बना देता है। और दूसरी अवस्था होता है थ्रोम्बोप्लास्टिन कैल्शियम के साथ मिलकर प्रोथ्रोम्बिन को एक्टिव करके थ्रोम्बिन बनाता है। और तीसरी अवस्था होता है थ्रोम्बिन फाइब्रिनोजन को एक्टिव करके फाइब्रिन बनाता है। और चौथी अवस्था होता है फाइब्रिन, जो एक जाली जैसा आकृति होता है, उसी जाल में रुधिराणु, डब्ल्यूबीसी, आरबीसी, प्लेटलेट्स सब फंसते जाते हैं और अंत में थक्का बन जाता है। इन चारों प्रोसेस के बारे में हम डिटेल में जानते हैं। जैसे कि दोस्तों, इन चारों प्रोसेस के बारे में एक एक करके समझते हैं डिटेल में, जैसे आपको समझने में कोई परेशानी ना हो। सबसे बात, पहले बात करते हैं प्रथम अवस्था की। प्रथम अवस्था में क्या है दोस्तों, जैसे ही हमारा शरीर कहीं पे कटता है तो थ्रोम्बोसाइट जो है, यानी थ्रोम्बोसाइट जिसे प्लेटलेट्स को थ्रोम्बोसाइट वैज्ञानिक भाषा में कहते हैं, तो जैसे ही हमारा शरीर कहीं पे कटता है तो थ्रोम्बोसाइट यानी प्लेटलेट्स वायु के संपर्क में आ जाता है तथा वायु के संपर्क में आते ही वह थ्रोम्बोप्लास्टिन बन जाता है। ठीक है, ये हुआ फर्स्ट प्रोसेस। द्वितीय अवस्था में क्या होता है, जो थ्रोम्बोप्लास्टिन है वह शरीर के अंदर कैल्शियम से मिलकर जो यकृत में बैठा हुआ प्रोथ्रोम्बिन है तो प्रोथ्रोम्बिन को जगाता है, यानी कि एक्टिव करता है। और जब यही प्रोथ्रोम्बिन जग जाता है यानी एक्टिव हो जाता है तो थ्रोम्बिन कहलाता है। ये हुआ सेकेंड प्रोसेस। अब थर्ड प्रोसेस में क्या होता है, थर्ड अवस्था में जो थ्रोम्बिन है, थ्रोम्बिन फाइब्रिनोजन को उठाकर, यानी कि जो थ्रोम्बिन है वो प्लाज्मा में उपस्थित फाइब्रिनोजन से मिलकर रासायनिक प्रतिक्रिया के फलस्वरूप फाइब्रिन नामक एक नया पदार्थ बनाता है और यही फाइब्रिन क्षतिग्रस्त ऊतकों में रक्त को जमने में सहायता करता है। यह हुआ थर्ड प्रोसेस। और चौथी अवस्था में क्या होता है दोस्तों, जैसे कि फाइब्रिन जो होता है इसकी रचना एक जाल के समान होती है। इसमें फाइब्रिन के सूत्र होते हैं, यही फाइब्रिन के सूत्र आपस में मिलकर के जाल बनाते हैं और ये जाल धीरे-धीरे संकुचित होते हैं, क्योंकि इनमें इस जाल में उपस्थित जल का जो अंश है वह सूखता चला जाता है और इस जाल में पीछे से आने वाली रक्त कणिकाएं फंसती चली जाती हैं। पीछे से आने वाली जो रक्त कणिकाएं होती हैं आरबीसी, डब्ल्यूबीसी, वो सब फंसती चली जाती हैं। और दोस्तों तरल पदार्थ जो प्लाज्मा होता है वह बाहर नहीं निकल पाता है और आरबीसी, डब्ल्यूबीसी हवा में फंस फंस करके इसमें सूख जाते हैं और जाल संकुचित होते हुए भी होते हुए कणों सा होने लगता है और उस अवस्था में पहुंचते पहुंचते कटा हुआ घाव या चोट थक्के का रूप धारण कर लेता है और सीरम अलग हो जाता है और बाद में कटे हुए स्थान पर रक्त का थक्का बनकर क्षतिग्रस्त स्थान को पूरी तरह सील कर देता है, यानी बंद कर देता है। इस प्रकार रक्त जमने की प्रक्रिया पूर्ण होती है। तो दोस्तों हमने जाना इस चार प्रोसेस में कैसे रक्त का थक्का बनता है, कैसे रक्त जमता है। अब बात करते हैं दोस्तों कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट जो आपके एग्जाम के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, हर एग्जाम्स के लिए। दोस्तों रक्त स्कंदन के कारक यानी रक्त क्लोटिंग के कौन-कौन से कारक होते हैं। हमारे रुधिराणु में कौन सा कारक होता है रक्त को जमाने में? थ्रोम्बोसाइट यानी प्लेटलेट्स। अब प्रोटीन में कौन होता है रक्त जमाने में सहायक? फाइब्रिनोजन और प्रोथ्रोम्बिन। फाइब्रिनोजन और प्रोथ्रोम्बिन ये दोनों प्रोटीन जो है रक्त जमाने में सहायक होता है। एंड तत्व यानी धातुओं में, तत्वों में कौन होता है रक्त जमाने में सहायक? कैल्शियम। ये ध्यान में रखिएगा, कैल्शियम भी रक्त जमाने में सहायक होता है। एंड विटामिन में कौन होता है रक्त जमाने में सहायक? विटामिन के, जैसा कि आप सबको पता है। एंड दोस्तों अन्य महत्वपूर्ण हेमरेज जो होता है वो विटामिन के के कारण होता है। हेमरेज होता क्या है? यदि रक्त शरीर के अंदर ही जम गया अर्थात शरीर के नस में ही जम गया तो नस फटने लगेगा। अर्थात दोस्तों जब रक्त शरीर के अंदर ही जम जाता है तो पीछे से जो रक्त आ रहा है पूरे प्रेशर से वह उस, उस जगह पे धक्का मारेगा, ठीक है, उस जगह पे प्रेशर मारेगा। जैसे कि दोस्तों हमारा जो ब्लड होता है, ब्लड प्रेशर जो होता है 180 जाने का होता है और 80 आने का होता है। तो जब पीछे से वो प्रेशर मारेगा ब्लड, और जब बार बार मारेगा वो आगे नहीं बढ़ पाएगा तो नस को फाड़ देगा। जब फाड़ देगा उसको तो इसी नस को फट जाने को हेमरेज कहते हैं। और यह हेमरेज दोस्तों विटामिन के की कमी से होता है। अक्सर दोस्तों यह ब्रेन में ही होता है हेमरेज, क्योंकि ब्रेन की नसें बहुत पतली होती हैं और व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है। तो हमने जाना हेमरेज के बारे में। हेमरेज किसके कारण होता है? विटामिन के के कमी के कारण। एंड दोस्तों इसीलिए एंटी क्लोटिंग हेपेरिन होता है। हेपेरिन एंटी क्लोटिंग होता है, यानी कि रक्त को जमने नहीं देता है। कहाँ पे? हमारे शरीर के अंदर। हेपेरिन दोस्तों यह हमारे यकृत में बनता है और यह शरीर के अंदर रक्त को जमने नहीं देता है। जैसे कि दोस्तों शरीर के अंदर यदि रक्त जम जाएगा तो हम मर जाएंगे। तो शरीर के अंदर रक्त को तरल अवस्था में बनाए रखता है, रक्त को जमने नहीं देता है। कौन? हेपरिन, ठीक है, इसीलिए इसको एंटी क्लोटिंग कहा जाता है। हेपरिन जो है हमारे शरीर में रक्त को जमने नहीं देता है। जैसे कि दोस्तों हेपरिन जो है हमारे शरीर के अंदर ही बस एक्टिव रहता है, बाहर आने पर वायु के संपर्क में आता है तो उसका प्रभाव खत्म हो जाता है। जैसे कि हेपरिन जो है हवा के संपर्क में आने पर प्रभावहीन हो जाता है और अन्य तत्व जो रक्त को जमाने वाले होते हैं, प्लेटलेट्स, फाइब्रिनोजन, प्रोथ्रोम्बिन, ये सब एक्टिव हो जाते हैं, ठीक है। तो ये हमने जाना हेपरिन के बारे में। हेपरिन क्या करता है? हमारे शरीर के अंदर रक्त को नहीं जमने देता है, तरल अवस्था में रखता है। एक दोस्तों रक्त से संबंधित अनुवांशिक बीमारी है हीमोफीलिया। हीमोफीलिया में क्या होता है, इसमें हेपरिन इतना एक्टिव हो जाता है कि शरीर के कटने के बाद भी एक्टिव रहता है। अब कटने के बाद भी वो एक्टिव जब रहेगा तो रक्त कहाँ से जमेगा?
एक्टिव रहता है कि कटने के बाद भी वह जमने नहीं देता है रक्त को और ब्लड रुकता ही नहीं है और व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है। इंग्लैंड की महारानी से यह शुरू हुआ था दोस्तों। एंड दोस्तों इंपॉर्टेंट बात यह है कि फाइब्रिनोजन, प्रोथ्रोम्बिन, हेपरिन इन तीनों का निर्माण होता है यकृत यानी लीवर में, ये ध्यान में रखिएगा। क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है कि फाइब्रिनोजन का निर्माण कहाँ होता है या हेपरिन कहाँ बनता है या प्रोथ्रोम्बिन कहाँ बनता है, तो फाइब्रिनोजन, प्रोथ्रोम्बिन, हेपरिन इन तीनों का निर्माण यकृत में होता है। जैसे कि दोस्तों फाइब्रिनोजन, प्रोथ्रोम्बिन ये दोनों रक्त को जमाने में सहायक होते हैं। देखिए हेपरिन जो है हमारे शरीर के अंदर रक्त को जमने नहीं देता है, रक्त को तरल अवस्था में रहता है। तो दोस्तों आज हमने जाना रक्त कैसे जमता है और विभिन्न इंपॉर्टेंट टॉपिक जो आपके एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। तो दोस्तों आई होप कि दोस्तों ये सभी टॉपिक आपको बहुत अच्छे से समझ में आए होंगे। एक से दो बार यदि आप वीडियो देख लेंगे तो कभी नहीं भूलेंगे। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया कीजिए दोस्तों। एंड फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे न्यू वीडियो का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।